हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका PLC LEARNING POINT पर। आज के इस वीडियो में हम देखेंगे Mitsubishi PLC के model selection tool के बारे में। तो देखिए, हमको सबसे पहले क्रोम ब्राउज़र पर जाना है, उसके बाद गूगल पर हमको सर्च करना है एफ ए ग्लोबल, फिर एक बार एंटर करना है। यहाँ पर देखिए factory automation Mitsubishi electric corporation, इस पर हमको एक बार क्लिक करना है। ये Mitsubishi PLC की एक ऑफिशियल वेबसाइट है, ठीक है ना। यहाँ पे हमको एक बार देखिए प्रोडक्ट पर क्लिक करना है। प्रोडक्ट पे क्लिक करने के बाद देखिए आगे हमको जाना है F A integrated selection tool, इस पर एक बार हमको क्लिक करना है। फिर एक बार स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर लिखा आएगा एग्री एंड यूज़, इस पर एक बार हमको क्लिक करना है। इसको लोड होने में थोड़ा सा टाइम लगेगा, मतलब दो से तीन मिनट का टाइम ये ले सकता है। अब देखिए यहाँ पर हमको दो ऑप्शन मिलते हैं, सिलेक्ट बाय डिवाइस और दूसरा ऑप्शन मिलता है सिलेक्ट बाय नेटवर्क। तो हमको सिलेक्ट बाय डिवाइस पर एक बार क्लिक करना है। हम जो आने वाले वीडियोस में प्रोग्रामिंग सीखने वाले हैं वो सीखेंगे मित्सुबिशी के मेल से q सीरीज़ की पीएलसी। तो इसी के बारे में देख लेते हैं। यहाँ पर स्टार्ट सिलेक्शन पर एक बार क्लिक करना है। इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होगा। इसको भी लोडिंग होने में एक मिनट का समय लग सकता है। अब देखिए इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होगा। इसमें ये जो आल है इस पर हमको क्लिक करना है और programmable logic controller CPU select करना है, ठीक है ना। स्पेसिफिकेशन पर एक बार क्लिक करना है। हमको नॉर्मल पीएलसी चाहिए, मतलब ट्वेंटी टू सिक्सटी के स्टेप का भी हम ले सकते हैं और ट्वेंटी के स्टेप या फिर इससे छोटा पीएलसी भी हम यहाँ पर यूज़ कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी मैं ट्वेंटी के स्टेप और लोअर का एक पीएलसी चूज़ करने जा रहा हूँ। अब इसमें हमको पॉइंट मिलते हैं two fifty six point, one zero two four point और टू ज़ीरो फोर एट पॉइंट का पीएलसी मिलता है, ठीक है ना। तो हम यहाँ पर चूज़ करेंगे Q zero two U C P U, program capacity twenty K step और इसमें पॉइंट है टू ज़ीरो फोर एट पॉइंट, ठीक है ना। इस पर एक बार हमको क्लिक करना है, उसके बाद फिर नेक्स्ट पे क्लिक करना है। आगे देखिए जो टाइप है, इस टाइप में हमको यहाँ पर स्टैंडर्ड टाइप क्लिक करना है और स्पेसिफिकेशन में देखिए यहाँ पर क्यू थ्री थ्री बी इसमें तीन स्लॉट है, फाइव बी में पाँच स्लॉट है, एट बी में आठ स्लॉट है और ट्वेल्व बी में बारह स्लॉट है, ठीक है ना। तो हमको एक मीडियम टाइप का पीएलसी चाहिए, हम एक आठ स्लॉट का पीएलसी यहाँ पर सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद फिर हम नेक्स्ट पर क्लिक करेंगे। इस तरह का एक इंटरफेस ओपन होता है। अब यहाँ पर देखिए हमको एक बेस रेक सिलेक्ट करना है, पावर सप्लाई सिलेक्ट करना है और सारे इनपुट और आउटपुट के मॉड्यूल सिलेक्ट करना है। इस पीएलसी में हमने देखिए एक बेस रेक को सिलेक्ट किया है। बेस रेक मतलब वो रेक जिसके ऊपर हम सारे मॉड्यूल को कनेक्ट करते हैं, ठीक है ना। तो वो मेन बेस हमने Q three eight B select करी है, ठीक है ना। उसके बाद अब हमको सिलेक्ट करना है पावर सप्लाई। पावर सप्लाई में देखिए Q six one P, two P, three P, four P N और सिक्स वन पी डी, ठीक है ना। तो टोटल यहाँ पे पांच तरह के पावर सप्लाई है। इसमें दो पावर सप्लाई जो कि सौ से दो सौ चालीस वोल्ट एसी पर ऑपरेट होते हैं और ये वाला पावर सप्लाई देखिए क्यू सिक्स थ्री पी जो कि चौबीस वोल्ट डी सी पर ऑपरेट होता है। हमको यही वाला पावर सप्लाई एक बार सिलेक्ट करना है, उसके बाद फिर ओके करना है, ठीक है ना। उसके बाद देखिए सीपीयू हमने सिलेक्ट कर लिया है, पावर सप्लाई अब हमने सिलेक्ट कर लिया है, तो यहाँ पर ये देखिए ग्रीन मार्क आ जाते हैं, ठीक है ना। मॉड्यूल में देखिए सबसे पहले हम इनपुट मॉड्यूल सेलेक्ट करेंगे और फिर हम करेंगे आउटपुट मॉड्यूल। तो हम यहाँ पर एक बार क्लिक करेंगे, उसके बाद आईओ मॉड्यूल पर हमको क्लिक करना है। आईओ मॉड्यूल पर क्लिक करने के बाद देखिए ये जो टाइप है इससे हम फिल्टर कर लेते हैं। हमको डीसी इनपुट में चाहिए, डीसी हम पॉजिटिव भी ले सकते हैं और डीसी हम नेगेटिव भी ले सकते हैं, ठीक है। तो हम डीसी पॉजिटिव कॉमन वाला यूज़ कर रहे हैं और इसमें देखिए स्पेसिफिकेशन में हम चौबीस वोल्ट डीसी इनपुट का ही यूज़ करेंगे, क्योंकि आजकल जो ज़्यादातर पीएलसी होते हैं वो चौबीस वोल्ट डीसी पर ही ऑपरेट होते हैं, ठीक है। चौबीस वोल्ट डीसी के लिए देखिए क्यू एक्स फोर्टी है, डीसी इनपुट पॉजिटिव कॉमन, और चौबीस वोल्ट डीसी पर ये ऑपरेट होता है। इसमें स्क्रू टर्मिनल ब्लॉक है, मतलब स्क्रू के थ्रू इसमें अपने को कनेक्शन टाइट करना पड़ता है, ठीक है। टोटल इसमें सोलह पॉइंट है और ये एक स्लॉट को कंज्यूम करता है, ठीक है। इस तरह से सारे जितने भी अपने इनपुट मॉड्यूल है उनकी डिटेल यहाँ पर दी गई है, ठीक है। हम एक नॉर्मल वाला इनपुट मॉड्यूल यूज़ करने जा रहे हैं तो हमको क्यू एक्स फोर्टी पर क्लिक करना है, उसके बाद फिर ओके करना है। क्वांटिटी में देखिए हमको टोटल दो इनपुट मॉड्यूल यूज़ करने हैं या तीन इनपुट मॉड्यूल यूज़ करने हैं, वो हमारे ऊपर डिपेंड करता है। अभी हम क्यू एक्स फोर्टी के दो इनपुट मॉड्यूल सेलेक्ट कर रहे हैं। यहाँ पर देखिए वन स्लॉट नंबर ज़ीरो और स्लॉट नंबर वन में क्यू एक्स फोर्टी के दो इनपुट मॉड्यूल सेलेक्ट हो चुके हैं। आगे देखिए अब हमको आउटपुट मॉड्यूल सेलेक्ट करने हैं तो फिर हम आईओ मॉड्यूल पर क्लिक करेंगे। उसके बाद हमको आउटपुट मॉड्यूल सेलेक्ट करने हैं तो यहाँ पर देखिए ये इनपुट के लिए है, ये कॉन्टैक्ट आउटपुट मतलब रिले आउटपुट है, ये ट्रैक आउटपुट है और ये transistor sink and source type के आउटपुट है, ठीक है। तो हम ट्रांजिस्टर सिंक टाइप का आउटपुट मॉड्यूल एक सिलेक्ट करने जा रहे हैं और उसके बाद यहाँ पर देखिए चौबीस वोल्ट हमको डीसी आउटपुट में चाहिए, ठीक है ना। तो ये बारह से चौबीस वोल्ट डीसी आउटपुट में टोटल हमारे पास Q Y forty P, Q Y forty one P, fifty P, sixty eight P हम यहाँ पर यूज़ करेंगे क्यू वाई फोर्टी पी। ये ट्रांजिस्टर सिंक टाइप का आउटपुट देता है और बारह से चौबीस वोल्ट पर ऑपरेट होता है, सोलह पॉइंट है और एक स्लॉट को ये कंज्यूम करता है, ठीक है। तो यहाँ पर क्यू वाई फोर्टी पर एक बार क्लिक करना है, फिर ओके करना है। उसके बाद हमको क्वांटिटी चूज़ करना है, मतलब हमको टोटल आउटपुट के मॉड्यूल कितने चूज़ करने हैं। तो अभी मैं यहाँ पर दो मॉड्यूल चूज़ कर रहा हूँ। उसके बाद यहाँ पर देखिए क्यू वाई फोर्टी पी और क्यू वाई फोर्टी पी, ये दो आउटपुट के मॉड्यूल यहाँ पर ऐड हो जाते हैं। अब देखिए हमारे बेस रैक में टोटल चार मॉड्यूल यूज़ हो चुके हैं और चार अभी खाली हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर अभी कोई और मॉडल भी यूज़ कर सकते हैं, जैसे एनालॉग मॉड्यूल हमको यूज़ करना है आरटीडी सेंसर के लिए या कोई एनालॉग इनपुट के लिए हमको कोई मॉड्यूल सेलेक्ट करना है तो हम सिलेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए वोल्टेज इनपुट, करंट इनपुट, इतने टाइप के टोटल हम यहाँ पर टेम्परेचर इनपुट या फिर टेम्परेचर कंट्रोल को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है ना। टेम्परेचर को कंट्रोल करने के लिए पी टी हंड्रेड मतलब प्लेटिनम, हंड्रेड का मतलब हंड्रेड डिग्री सेल्सियस पर पी टी हंड्रेड का जो आर टी डी होता है उसका रेजिस्टेंस जीरो ओम होता है, ठीक है।
और पर डिग्री सेल्सियस उसका रेजिस्टेंस 0.368 ओम बढ़ता जाता है, ठीक है। अब देखिए आरटीडी के लिए भी यहाँ पर टोटल तीन है, Q six four R D, Q six four R D G और Q six eight R D three G, ठीक है ना। तो हमको यहाँ पर Q six four R D select करना है, उसके बाद ओके करना है। इसके बाद हमको क्वांटिटी चूज़ करना है। उसके बाद फिर आगे देखिए एनालॉग मॉड्यूल हो गया। अब हम काउंटर या फिर पोजिशनिंग कंट्रोल के लिए भी यहाँ पर मॉड्यूल सेलेक्ट कर सकते हैं। देखिए आल टाइप में हमको कोई एक टाइप सेलेक्ट करना पड़ेगा, तो हम यहाँ पर सिंपल मोशन यूज़ कर सकते हैं। इसके बाद देखिए सीसी लिंक जो आई फील्ड है इसको हम यूज़ कर सकते हैं। सीसी लिंक मतलब इसमें एक फाइबर ऑप्टिक केबल होगी और उसके थ्रू फोर एक्सिस, एट एक्सिस या फिर सिक्सटीन एक्सिस मोशन को हमको कंट्रोल करना है। तो हम यहाँ पर फोर एक्सिस नॉर्मल वाला यूज़ करेंगे Q D seven seven G F O, ठीक है। इस पर एक बार सिलेक्ट करना है, उसके बाद ओके करना है। इस मॉड्यूल के ऊपर इस तरह का एक कनेक्टर भी फिक्स किया जाता है, तो वो कनेक्टर हमको किस तरह का यूज़ करना है, यहाँ पर जो दिया गया है connector for simple motion module, हमको सिंपल मोशन मॉड्यूल ही यूज़ करना है। यहाँ पर एक बार ओके कर देना, ठीक है ना। उसके बाद क्वांटिटी में हमको वन ही रखना है, फिर ओके कर देना है। तो यहाँ पर देखिए इस तरह से एक मोशन के लिए हमारे पास मॉड्यूल ऐड हो जाता है। आगे देखिए हम इसमें और भी कोई मॉड्यूल ऐड कर सकते हैं। जैसे हमको अगर नेटवर्क या कम्युनिकेशन के लिए कोई मॉडल यूज़ करना है तो हम यहाँ पर नेटवर्क मॉड्यूल पर सिलेक्ट करके ईथरनेट मॉड्यूल को सिलेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। हमको यहाँ पर ईथरनेट आईपी पर एक बार सिलेक्ट करना है, उसके बाद Q J seven one E I P seven one, ठीक है ना। ये एक ईथरनेट मॉड्यूल है, इसके थ्रू हम कम्युनिकेशन करा सकते हैं। मतलब यदि हमको मोडबस या फिर आ, किसी ड्राइव के साथ कम्युनिकेशन कराना हो या किसी भी वजह से हमको यदि ईथरनेट पोर्ट की ज़रूरत पड़ती है तो यहाँ पर हमको एक ईथरनेट मॉड्यूल भी मिल जाता है, ठीक है। एक स्लॉट को हम खाली रहने देते हैं in case of any emergency future के हिसाब से यदि हमको इनपुट और आउटपुट बढ़ाना है या फिर कोई और टाइप का मॉड्यूल यूज़ करना है तो हम उसके लिए एक स्लॉट को स्पेयर रखते हैं, ठीक है ना। अब इसमें देखिए जो हमने पावर सप्लाई यूज़ किया था वो टोटल छः एम्पियर का पावर सप्लाई था क्यू सिक्स थ्री पे, ठीक है ना। लेकिन इतने सारे मॉड्यूल हमने ऐड कर लिए हैं, उसके बाद भी जो पावर कंजप्शन है वो 2.63 एम्पियर हुआ है, ठीक है। मतलब इसमें हम और भी बेस रेक को ऐड कर सकते हैं, ठीक है। तो हम यहाँ पर जाएंगे, इसमें नीचे ऐड बेस रेक का ऑप्शन आता है, इसमें यदि हमको और ज़्यादा इनपुट मॉड्यूल की ज़रूरत है तो हम उसको ऐड कर सकते हैं। इसमें देखिए क्यू फाइव टू बी जो है ये type requiring no power supply module, ठीक है। मतलब यदि हम ये टाइप के मॉड्यूल सेलेक्ट करते हैं, ये टाइप के हम बेस रेक सेलेक्ट करते हैं तो इसमें हमको एडिशनल पावर सप्लाई लगाने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और यदि हम क्यू सिक्स थ्री बी या सिक्स फाइव या सिक्स एट बी या ट्वेल्व बी को यूज़ करते हैं तो हमको इनमें पावर सप्लाई भी ऐड करना पड़ेगा। पावर सप्लाई ऐड करने से पीएलसी का जो कॉस्ट है वो थोड़ा सा बढ़ सकता है, ठीक है ना। तो हम नॉर्मल यहाँ पर पाँच स्लॉट वाला अगर ऐड करना चाहें तो ऐड कर सकते हैं।
इस पर हम एक बार क्लिक करके फिर यहाँ पर जब ओके करेंगे उसके बाद हमको क्वांटिटी चूज़ करना है। अब यहाँ पर देखिए 0.45 मीटर की एक केबल भी ऐड हो गई है और ये केबल देखिए इस बेस से होते हुए इस वाले बेस पर लग गई है, ठीक है। अब यहाँ पर आप देखोगे कि दो कनेक्टर दिए हुए हैं, ये दो कनेक्टर इसीलिए दिए हुए हैं, इन फ्यूचर यदि हमको और भी कोई बेस रैक ऐड करनी हो तो हम दूसरे वाले केबल से अगले वाले बेस रैक को हम ऐड कर सकते हैं और टोटल हम इस तरह से एक पीएलसी में up to seven base rack add कर सकते हैं, ठीक है ना। अब देखिए पाँच वोल्ट डीसी के पावर सप्लाई में जो वोल्टेज ड्रॉप होता है वो होता है 0.01 वोल्ट, क्योंकि हमारी यहाँ पर जो केबल है वो है 0.45 मीटर की। यदि हम इस केबल की लंबाई बढ़ाते हैं, मतलब यदि इस केबल को और बड़ा कर देते हैं, 10 मीटर की केबल कर देते हैं, तो यहाँ पर जो वोल्टेज ड्रॉप है वो 0.06 वोल्ट बढ़ जाता है, ठीक है ना। तो मतलब जितनी लंबी एक्सटेंशन केबल होगी उतना ही हमारा वोल्टेज ड्रॉप होने के चांसेस ज़्यादा रहेंगे, ठीक है ना। और दो बेस रैक ऐड करने के बाद जो पावर कंजप्शन है वो है 2.6, वो है 2.73 एम्पियर। अब यदि हमको पीएलसी के साथ में HMI को भी कनेक्ट करना है तो वो भी हम इसमें कर सकते हैं। यहाँ पर देखिए यदि हमको दो बेस रैक की ज़रूरत नहीं है तो हम इस बेस रैक को डिलीट भी कर सकते हैं। इस पर एक बार क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखिए डिलीट का ऑप्शन आता है, तो इसके थ्रू हम इसको डिलीट भी कर सकते हैं। इस पीएलसी में जो हमने टोटल पॉइंट कंज्यूम किए हैं वो किए हैं 144 पॉइंट और इसकी जो टोटल कैपेसिटी है वो है 2048, ठीक है ना। तो इस एक पीएलसी में हमने 144 पॉइंट यूज़ किए हैं। इस तरह से हम इसमें और भी एक्सटेंशन यूनिट लगा के एक ही सीपीयू के साथ में हम 2048 पॉइंट को कंट्रोल कर सकते हैं। आगे देखिए यदि हमको इसमें HMI ऐड करना है तो यहाँ पर सिस्टम कॉन्फ़िगरेशन में जाना है, उसके बाद ऐड डिवाइस पे क्लिक करना है और देखिए हमको ग्राफिक ऑपरेशन टर्मिनल पर एक बार क्लिक करना है। इस तरह का इंटरफेस ओपन होता है, हमको स्टार्ट सिलेक्शन पर एक बार क्लिक करना है, ठीक है ना। देखिए एक बार हम यहाँ पर जीओटी पर क्लिक करेंगे और इसमें ओपन डिवाइस सेटिंग पर एक बार क्लिक करेंगे तो इसमें HMI हमको कौन सी सिलेक्ट करनी है उसका ऑप्शन मिल जाता है। इसको लोडिंग होने में थोड़ा सा टाइम लग सकता है। अब यहाँ पर देखिए कंट्रोलर अभी हमने कोई सिलेक्ट किया हुआ नहीं है, तो अभी यदि हमको कंट्रोलर सिलेक्ट करना है तो इस पर तो इस पर एक बार हम क्लिक करेंगे और हमने पीएलसी जो यूज़ करी है वो मेल से q series की यूज़ करी है, तो हम कंट्रोलर यहाँ पर q series का ही सिलेक्ट करेंगे। मॉडल में देखिए यहाँ पर हमने Q zero two C P U use किया था, तो ये Q zero two U C P U हम यहाँ पर यूज़ कर लेते हैं, ठीक है ना। एक्सटेंशन केबल हमको कितनी लंबी कितनी दूरी पर करना है उसके साथ उसको हम कर सकते हैं। इसका जो कम्युनिकेशन हम कराएंगे वो इथरनेट के थ्रू कराएंगे, ठीक है ना। और नंबर ऑफ जीओटी हमको टोटल कितनी ऐड करना है तो हम टोटल यहाँ पर एक ही जीओटी, जीओटी का मतलब HMI, एक ही HMI को हम यहाँ पर कनेक्ट करने वाले हैं। उसके बाद देखिए यहाँ पर जीओटी अभी हमने कोई सिलेक्ट नहीं करी है, HMI कौन सी वाली हमको सिलेक्ट करना है तो यहाँ पर देखिए G O T two thousand, G O T simple और जी ओ टी वन थाउजेंड, ठीक है ना।
तो अभी जो लेटेस्ट जीओटी चलती है वो चलती है जीओटी 2000, ठीक है ना। अब 2000 में देखिए आप G T two seven one five X T B A पंद्रह इंच की ये जीओटी है। इस तरह से बहुत सारे यहाँ पर जीओटी की डिटेल दी गई है, कुछ आठ इंच की है, कुछ बारह इंच की है और पाँच इंच में भी यहाँ पर देखिए जीओटी है, दस इंच में भी है, ठीक है। तो अभी हम यहाँ पर यूज़ करेंगे पंद्रह इंच की एक H M I black D C power पर ऑपरेट होने वाली, ठीक है। इस पर एक बार हम क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए हमने कोई केबल यहाँ पर सिलेक्ट करी हुई नहीं है, तो हम यहाँ पर केबल भी सिलेक्ट कर सकते हैं। केबल की लेंथ यूज़र के ऊपर डिपेंड करती है, इथरनेट हम केबल यहाँ पर यूज़ करने वाले हैं, ठीक है ना। सो देखिए इस model selection tool के द्वारा हम और भी मॉडल के पीएलसी सिलेक्ट कर सकते हैं, मतलब मित्सुबिशी के आईक्यूएफ सीरीज़ के पीएलसी भी हम यहाँ पर सिलेक्ट कर सकते हैं, उनकी डिटेल हम यहाँ पर देख सकते हैं। एफ एक्स सीरीज़ के पीएलसी भी देख सकते हैं, क्यू सीरीज़ के पीएलसी देख सकते हैं, उनको यदि असेंबल करना हो तो वो भी कर सकते हैं। उसके बाद देखिए लास्ट में फाइनल देखिए यहाँ पर एक एक्सेल का ऑप्शन आता है, ठीक है ना। तो जब हम इस एक्सेल पे क्लिक करते हैं, उसके बाद ओके करते हैं, तो यहाँ पर एक एक्सेल फाइल क्रिएट हो जाती है, ठीक है। हमको ये जीओटी भी सिलेक्ट करना है, प्लस मेल से क्यू सीरीज भी सिलेक्ट करना है। उसके बाद देखिए ओके करेंगे तो एक एक्सेल फाइल यहाँ पर क्रिएट हो जाती है। एक्सेल फाइल को जनरेट होने में कुछ सेकंड का समय लग सकता है। देखिए ये यहाँ पर एक फाइल ऐड हो गई है सिलेक्शन रिजल्ट के नाम से, ठीक है ना। आ, इसको शो इन फोल्डर करेंगे। कंटेंट लिस्ट में देखिए हमने सिलेक्ट क्या क्या किया है, कौन कौन से मॉडल यहाँ पर सिलेक्ट करे हैं, उसकी सारी डिटेल अपने को यहाँ पे मिल जाती है। और जियो जीओटी में हमने कौन सी जीओटी सिलेक्ट करी है, उसकी क्या डिटेल है, उसमें हमने जो केबल यूज़ करी है वो कौन सी यूज़ करी है, ठीक है ना। तो इस तरह से हमको इसमें सारी डिटेल मिल जाती है। अब देखिए यदि हमको सेपरेट देखना है मेल से क्यू का, तो मेल से क्यू सीरीज़ का जो पीएलसी है उसको हमने इस तरह से सिलेक्ट किया है। इसमें main base Q three eight B वाला था और इनपुट और आउटपुट मॉड्यूल कौन कौन से यूज़ कर रहे हैं, उनकी क्या क्या डिटेल है, वो कितना पावर कंज्यूम करते हैं, कितने स्लॉट को कंज्यूम करते हैं, कितने पॉइंट उसमें है, वो सारी डिटेल यहाँ पे मिल जाती है। उसके बाद देखिए जब जीओटी पे क्लिक करते हैं तो पीएलसी के साथ में जीओटी कैसे ऐड हुआ है उसकी पूरी डिटेल यहाँ पे मिल जाती है। सो दोस्तों ये था एक model selection tool का वीडियो। Mitsubishi PLC में हमको किस तरह की पीएलसी सिलेक्ट करना है वो हम यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं, सारी डिटेल हमको यहाँ से मिल जाती है, ठीक है ना। पीएलसी में कौन-कौन से मॉड्यूल होते हैं, कौन-कौन से मॉडल होते हैं, उनकी डिटेल भी हमको यहाँ पे मिल जाती है। प्रैक्टिस के लिए ये model selection tool बहुत ही अच्छा है, इसके थ्रू हमको पीएलसी की बेसिक जानकारी मिल जाती है, ठीक है ना। वीडियो कैसा लगा कमेंट में ज़रूर बताएं, क्योंकि आपके कमेंट करने से हमारा हौसला बढ़ता है। और वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो को पूरा देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।